इंडियन फुटबॉल में एक हिस्टोरिक डिसीजन हो गया है और जब भी mohun bagan का कोई कोच सैक होता है या नया कोच आता है, it's always historic. और ये भी एक हिस्टोरिक डिसीजन ही है जहां पे हम देख रहे हैं कि juan ferrando आज सैक हो गए और उनके जगह में आए हैं अंटोनियो लोपेज हबास। और बहुत लोग मुझे ये बोल रहे थे कि इनबॉक्स में मैसेज भी किया कि भाई आज तुम बहुत खुश हो गए, juan ferrando sack हो गया, you will be very happy. सच बात तो यह है, देखो भाई, किसी बंदे का अगर नौकरी जाता है कोई खुश नहीं होता। मैं I am not happy भाई, ये कि कोई आनंद करने की, डांस करने की जगह तो है नहीं, कोई सैक हो गया, एक बंदे ने अपनी जॉब लॉस कर दी। बट ट्रू is ये बहुत दिनों से होने वाला था, it was inevitable. क्योंकि देखो भाई, मैं जिस mohun bagan को अपने एकदम बचपन से जानता हूं, उस mohun bagan में हमने एक चीज देखा है, अगर कोचेस बुरा परफॉर्मेंस देते हैं they do get sacked. वो हमारे first I League winning coach, national league तो हमने जीता, आई लीग जब हमने पहली बार जीता, वो संजय सिंह सर भी जब अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए उनको भी सैक कर दिया गया। किबू विक्यूनिया जब दो टीम्स मर्ज हुए वहां पे उनको भी सैक कर दिया गया। There were a whole lot of season की mohun bagan में सैकिंग होते हैं और mohun bagan में रिवॉल्विंग डोर पॉलिसी भी चलता है। इवन एंटोनियो लोपेज हबास जो नए कोच है उनको भी सैक करके ही juan ferrando को लाया गया। वो एक टोटल डिफरेंट टॉपिक है, उसमें भी आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि what to expect of Antonio Lopez Habas और उनको लाना क्या एक ठीक डिसीजन था ना कि गलत डिसीजन था। We will also talk about that. But as of right now Juan Ferrando sack हो गए हैं and why he did get sacked. क्योंकि अगर आप बाहर से देखो, सच बात तो यही लगेगा कि the first and this is the truth कि भाई इस बंदे ने तुम्हें आईएसएल जिताया, इस बंदे ने तुमको डूरंड कप जिताया, so why are you guys sacking the coach? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बट अगर आप थोड़ा अंदर जाके देखो, there is certain reason why he is getting sacked. क्योंकि देखो, first of all Mohun Bagan ने इस सीजन में क्या एम्बिशन क्या रखा था कि हम एएफसी कप में जाएंगे, हम एएफसी कप जीतने की कोशिश करेंगे, क्योंकि नेक्स्ट साल से एएफसी कप का मॉडल पूरी तरह से चेंज होने वाला है और जीतना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। जीत जाएंगे तो अच्छी बात है, बट the truth is इस बार गोल्डन अपॉर्चुनिटी था एएफसी कप जीतने का एंड टीम सबसे कॉस्टली टीम थी इंडिया की नहीं एएफसी कप की। बट एएफसी कप के ग्रुप स्टेजेस से नॉकआउट हो जाना, वो भी बांग्लादेश के टीम के साथ हार के और ड्रॉ करके, which was humiliating. उसके बाद coming on to the Durand Cup, East Bengal से हारे थे and the performance was not convincing. Third, उनके टीम में इतने सारे हाई प्रोफाइल प्लेयर्स थे, ये उनके लिए एक प्रॉब्लम बन गया था, क्योंकि जब आपके पास 7 नेशनल टीम प्लेयर्स हो, 2 world cuppers, 1 Euro cupper, 1 AFC Champions League winner, 1 current Europa League player हो, आपसे यही एक्सपेक्टेशन रहेगी कि आपको जीतना पड़ेगा। You will have to win 9 out of 10 games, और एक अगर हार भी जाते हो that's fine, but आपको 9 में 10 में से 9 मैचेस तो जीतने पड़ेंगे, जो हो नहीं रहा था अंडर juan ferrando. स्टार्ट बहुत अच्छा हुआ था, the team was cruising, but ये भी फैक्ट था कि कोई भी टॉप 6 टीम के अगेंस्ट परफॉर्मेंस तब तक नहीं दी थी टीम ने।
उसके बाद बहुत बड़ा चेंज आया। फाइनली mohun bagan को एक के बाद एक टफ फिक्सचर्स खेलने पड़े and Mohun Bagan looked clueless, Mohun Bagan looked pathetic and there was shambolic defending. और सच बात कहूं तो टीम को देख के बिल्कुल नहीं लग रहा था कि कोई टर्न अराउंड होगा। टीम के प्लेयर्स एक दूसरे के साथ मारपीट कर रहे थे मैच के पहले, टीम के प्लेयर्स के बीच बन नहीं रही थी, जिसको हम कनेक्शन बोलते हैं। इतने सब चीजों को दिमाग के रखते हुए mohun bagan मैनेजमेंट ने सोचा कि बस यही तक था जो था, we will need to get a new coach. अब जो सवाल आता है, mohun bagan ने क्यों अंटोनियो लोपेज हबास को ले आए? इतने सारे ऑप्शंस थे, why did you go for Antonio Lopez Habas, वो भी मिड सीजन में। This is mid season, why will you go for Antonio Lopez? आपने सैक करके जुआन को ले आई थे, उनको सैक करके। फर्स्ट है जुआन को जो आइडिया से आप लोगों ने हायर किया था वो आइडिया कंप्लीट नहीं हुआ। जुआन को लाने के साथ mohun bagan ने ये आइडिया सोचा कि we want to play an attacking brand of football. हम एक अटैकिंग ब्रांड ऑफ फुटबॉल खेलेंगे, हम अट्रैक्टिव फुटबॉल खेलेंगे, गोल्स करेंगे, हमारी फिलोसॉफी होगी। सच बात तो यह है, चारों में से एक भी चीज नहीं हुआ। पिछले साल mohun bagan ने अपने अच्छे डिफेंडिंग की वजह से लास्ट में एक रन लेके जीता था। उस बार भी mohun bagan का बहुत अच्छा टीम था और juan ferrando टीम को शील्ड नहीं दे पाए थे एंड इवन टॉप 2 में भी नहीं थे। Now moving on to the next part, वहां पे क्या हुआ, थर्ड पार्ट में आ जाते हैं। इन थर्ड पार्ट आपने सोचा था एक फिलोसॉफी होगा, एक प्लेइंग स्टाइल होगा, बिल्कुल कुछ नहीं था। हर एक मैचेस में नए कोच, हर एक मैचेस में नया टैक्टिक्स, नया formation, there was no settled philosophy. So the next topic जिसको सोच रहे थे कि भाई juan ferrando को लाने के साथ हम एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे कि बेंच स्ट्रेंथ होगा, यंग प्लेयर्स डेवलप होंगे, क्योंकि हबास के नाम पे एक गलती तो लोग बार बार बोलते हैं, Habas doesn't give chance to young players. तो juan ferrando ने कियान के अलावा किसको दिया चांस अपने टीम में? So the problem was Juan को जिस चार रीजंस के लिए लाया गया था, एक भी रीजन नहीं चला और उसके ऊपर एएफसी कप का बुरा परफॉर्मेंस और उसके बाद शील्ड ना जीत पाना, and even in this year shield जीतना मुश्किल ही लग रहा है, specially with the new coach. अब तो और भी मुश्किल है because नए कोच को टाइम लगता है टीम को सेटल होने में। I know Antonio Lopez Habas is with the squad because he was the technical director, but सच बात तो यह है भाई, टेक्निकल डायरेक्टर और कोचिंग दोनों बहुत अलग जॉब्स है। So this players will be new for him. तो अब आते हैं juan ferrando के बारे में। क्यों mohun bagan मैनेजमेंट में यह सोचा कि juan ferrando को सैक करने के बाद अंटोनियो लोपेज हबास को ले आए? पहले ये चीज समझ लो, इस टीम के जो प्लेयर्स हैं वो हबास सिस्टम में खेल नहीं खेले हुए हैं। Most of them have played in the Juan Ferrando system, और हबास के जो प्लेयर्स थे एटीके mohun bagan के, वो प्लेयर्स इस टीम पे है नहीं। It's the truth. So one of the reason, जिस रीजन के लिए उनको ब्रॉट आउट किया गया है कि हबास का सबसे बड़ा चीज है उनका मैन मैनेजमेंट। वो हेवी वेट जो प्लेयर्स है जैसे जेसन कमिंग्स, अरमांदो सादिकू, पेत्रातोस, हामिल, यूस्ते, इन सबको अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप लोग ये जानते हो कि अंटोनियो लोपेज हबास एटलेटिको मैड्रिड के असिस्टेंट कोच थे, and even more than that Indian football में लुइस गार्सिया, फिकरू, बोरहा, ऑफेंस से ना तो इन सब बड़े बड़े नाम, अपुला एदेल बेटे, उसके बाद अगर आप पुणे सिटी में चले जाओ वहां पे जो बड़े बड़े प्लेयर्स थे, now again moving to ATK Mohun Bagan, Roy Krishna, David Williams, सब बड़े प्लेयर्स को मैनेज करना जानते हैं, टेम्पर्स को काम रखना जानते हैं। और सबसे बड़ी बात है, he is a winning mentality coach. उनका फुटबॉल देखने में बहुत बुरा लगता है, और मैं सच बात बोलूं तो बहुत लोग आप उसको हराम बॉल भी बोल सकते हो। You can call Antonio Lopez Habas football as haram ball, Jose Mourinho, Diego Simeone style football. Defence main होता है, अटैक में एक दो गोल आ जाए तो अच्छा है, we will win this game and we will move on to the next game. सच बात तो यही है। But the fact is Juan Ferrando right now sack होने के बाद the best option that you had was none other than Antonio Lopez Habas, और mohun bagan मैनेजमेंट इसी रीजन के लिए उनको टेक्निकल डायरेक्टर करके ले आए थे। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप juan ferrando जाने के बाद कोई नए कोच को जैसे अल्बर्ट रोका को ले आते, first of all Albert Roca mid season में नहीं आते क्योंकि ये उनका स्क्वाड है नहीं। ऑन the other hand अगर आप हबास के बारे में देखो, ये हबास की थोड़ी बहुत कुछ प्लेयर्स जैसे अरमांदो सादिकू, juan ferrando इंटरेस्टेड नहीं थे अरमांदो सादिकू को लेने के लिए। ये डिसीजन किसका था? अंटोनियो लोपेज हबास का था कि उन्हें लगा कि this players look like a very good player. और मैं बोल रहा हूं under someone like Antonio Lopez Habas, Armando Sadiku, Jason Cummings और दिमित्री पेत्रोस तीनों ही अच्छा फुटबॉल खेलेंगे, क्योंकि अगर आपको ठीक ठाक से ये पता है, you will know कि अंटोनियो लोपेज हबास अच्छे स्ट्राइकर्स पसंद करते हैं, स्पेशली सादिकू जैसे स्ट्राइकर्स जिसके पास एक फिजिकल प्रेजेंस हो। इसके अलावा दिमित्री पेत्रातोस को वो डेविड विलियम्स के रोल में खिला सकते हैं, जहां पे देखो भाई एटीके में जो रोल था उस टीम का जहां पे डेविड विलियम्स और रॉय कृष्णा रहते थे, उसी टीम का थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको सिमिलरिटी देखने को मिलेगी इसी टीम के साथ, क्योंकि Mohun Bagan are going back to the 4-4-2 और 4-3-3 फॉर्मेशन। 4-3-3 फॉर्मेशन में अदरवाइज देखोगे कि कमिंग्स या सादिकू या कमिंग्स पेत्रातोस या पेत्रातोस सादिकू, एक दोनों एक स्ट्राइकर एक विंग में खेलेंगे एंड विद देम मनवीर या लिस्टन कोई एक लेफ्ट विंग जाके पोजीशन में खेलेगा। This is the basis, ठीक है, ये बेसिक फुटबॉल है। Coming on to the midfield, 4-3-3 formation, आप ये समझ के चलो ग्लैन मार्टिन्स नहीं रहने वाला। Glenn Martins and even Hugo Boumous के साथ भी मनमुटाव थे कोच के। सो हुगो बुमू मुझे नहीं लगता कि, देखो अब हुगो बुमू को नहीं छोड़ेंगे mohun bagan, बट अगर अंटोनियो लोपेज हबासी कंटिन्यू करते हैं after this season as a coach, then मुझे नहीं लगता कि हुगो बुमू इस टीम के पार्ट रहेंगे, क्योंकि हुगो बुमू के साथ उनका रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं और हुगो बुमू के साथ उनका जो इक्वेशन है वो भी उतना अच्छा है नहीं, एंड that's the truth. इसके अलावा 4-3-3 फॉर्मेशन में ग्लैन मार्टिन्स आपको नहीं दिखेंगे। दीपक टांगरी का भी फ्यूचर के बारे में एक सवाल आ रहा है, क्योंकि मैं जितना जानता हूं अंटोनियो लोपेज हबास को, वो फॉरेन सीडीएम में बिलीव करते हैं, क्योंकि whenever you see his team, अगर आप पहले सीजन के टीम को याद करो, ऑफेंस से ना तो बोरा फर्नांडिस जैसे दो प्लेयर्स थे, उसके बाद जब एटीके के पार्ट थे वो, एटीके में सेकेंड बार जब आए कालमक्यू को ले आए, उसके बाद जब वो बाकी क्लब्स में भी जाते हैं, constantly take central defensive midfielders. So एक फॉरेन सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर आने वाला है। अब सवाल है कि क्या हैमिल या कमिंग्स या पेत्रातोस या सादिकू या बुमू, किसके ऊपर जाके वो एक्स गिरेगा, क्योंकि एक प्लेयर को मैं जाते हुए देख सकता हूं इस टीम से, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अंतोनियो लोपेज हबास सारे प्लेयर्स को रखेंगे इस टीम में। वो एक सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर को जरूर ले आएंगे। लेनी रॉड्रिगेज को लेने की एक कोशिश वो जरूर करेंगे। लेनी रॉड्रिगेज टाइप के प्लेयर वो उन्हें बहुत पसंद है, जो बेसिकली एक box to box role play कर सकते हैं। अनिरुद्ध थापा बहुत अच्छा फुटबॉल खेलेंगे अंडर हिम। अनिरुद्ध थापा का बेस्ट फुटबॉल आप लोग देख पाओगे अंडर अंतोनियो लोपेज हबास। इसके अलावा भी अगर आप ठीक ठाक से देखोगे, Sahal Abdul Samad will perform very good under the coach, क्योंकि देखो हम ये बात बोलते हैं हुगो बुमू उनके अंदर सेट नहीं हुआ है अंडर अंतोनियो लोपेज हबास, बट सच बात तो ये भी है कि अंतोनियो लोपेज हबास के अंडर में जावी और एडू गार्सिया जैसे फुटबॉलर्स बहुत इफेक्टिव थे। लुइस गार्सिया ने भी बहुत अच्छा फुटबॉल खेला था अपने बहुत उम्र तराज ईयर्स में। He was a veteran but he still played good under Antonio Lopez Habas. So आप अगर एक क्वालिटी सेंट्रल अटैकिंग मिडफील्डर हो, आपका एक टीम में जगह बनता है। हुगो बुमू नहीं सूट हुआ, that was I think more of a personal issue rather than coaching. So and Sahal Abdul Samad will make the most of the situations. और दो जो फुल बैक्स होंगे, I genuinely think कि सेवियर गामा के पीछे mohun bagan जाएगी, क्योंकि एटीके को अगर आप याद करोगे, एटीके के पास प्रबीर दास हुआ करते थे। Prabir used to play as the right winger and right wing back और बहुत अच्छा फुटबॉल वो खेलते थे टीम के लिए। सो आशीष राय को आप इस टीम में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल लेते हुए देखोगे। आशीष राय फाइनली अपने नेचुरल पोजीशन में अटैकिंग वाइज फुटबॉल खेलेंगे और लेफ्ट बैक में शायद सेवियर गामा आएंगे। इस टीम में अब शुभाशीष बोस का रोल थोड़ा अलग हो जाएगा। Subhasish Bose will most probably now play as a converted centre back, क्योंकि Mohun Bagan will either move into a 5-3-2 और अ 4-4-2, जो यही दो फॉर्मेशंस एंटोनियो लोपेज हबास के फेवरेट फॉर्मेशंस थे, the 3-5-2 और अ 4-3-3 and even in some cases 4-4-2। So जहीं पे भी जाओगे आप, the two wingers will play a big role. Liston Colaco का क्या होगा अब हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं जितना जानता हूं Antonio Lopez Habas loves Manvir, will love Ashique Kuruniyan. क्या इस टीम में जगह बनता है? That's a big question. Kiyan Nassiri और सुहेल अहमद भट्ट के लिए this is not a good news, क्योंकि Antonio Lopez Habas doesn't likes to work with young players, he likes to work with senior players, core group. और अंटोनियो लोपेज हबास से आप डिफेंसिव स्टेबिलिटी की उम्मीद कर सकते हो। टीम जो भी हो आपके अगेंस्ट, अगर उड़ीसा खेल ले, मुंबई खेल ले, गोवा खेल ले, mohun bagan अब ज्यादा गोल्स नहीं कंसीड करेगी, क्योंकि Antonio Lopez Habas is a very strict defence first mentality coach और इसमें कोई चेंज नहीं आने वाला। He will put the defence in the first place as well. इसमें कोई डाउट नहीं है कि Mohun Bagan will play a defence first, attack second opportunity. और मुझे लगता है जेसन कमिंग्स हो या सादिको, दोनों इस मेथड से बहुत अच्छा फुटबॉल खेलेंगे। उन दोनों के पास पेस रहेगा, वो दोनों ऑपरेट कर पाएंगे। उन दोनों को अब जाके लो ब्लॉक फुटबॉल के सामने बार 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 खेलना नहीं पड़ेगा, क्योंकि Mohun Bagan will now play with a low block formation, जहां पे गोल कम कंसीड करो, गोल ज्यादा मारो, जो हमने पहले भी एटीके के लिए देख चुके हैं, जहां पे डेविड विलियम्स और रॉय कृष्णा के personal individual brilliance along with Xavi बहुत इंपॉर्टेंट मैटर करता था कि वहां पे भी यही चीज होगा विदाउट अ डाउट।
भाई bro, you agree Scott Cooper? भाई स्कॉट कूपर की बात यहाँ पे करके कोई फायदा नहीं। Let's talk about the thing which is possible. Habas rejoining as a head coach. Yes I know भाई, हबास मोस्ट कंफ्यूज। नो, ये बिल्कुल कंफ्यूज डिसीजन नहीं है, ये बहुत अच्छा डिसीजन है क्योंकि 6 महीने बाकी है, 6 महीने सीजन के बाकी है। कौन सा नया कोच आएगा आपकी टीम में? Who will come as a new coach? अच्छे coaches right now are being employed by the clubs, वो मिड सीजन में नहीं आएंगे। Second of all, who was the other option for you? Albert Roca mid season में नहीं आएंगे बेंगलुरु को छोड़ के। मनोलो मार्केज ऑलरेडी एक क्लब में है, there is already someone like a Odisha FC के कोच हुए बैठे हैं, someone like a Sergio Lobera, तो कौन आएंगे? Who is the next better option? आप ही बोल लो कौन ऑप्शन है? कोई ऑप्शन नहीं है। So you have to go for Antonio Lopez Habas. He is a two times क्या three times, maybe three times ISL winning coach होंगे। So yeah, he is someone who knows the league very very well. Mohun Bagan are actually lucky to have him. Team के पास अच्छे फुटबॉलर्स है and you know he loves to work with senior footballers. इस टीम के पास अच्छे कोर सीनियर ग्रुप है and 7 national team players. You will have to give him the time to do his job there, bhai. Hello boss, Habas again. Yes, I am a bit disappointed, but I do understand why Mohun Bagan this. Still MBSG won't be table topper. भाई नए कोच आने के बाद अगर कोई सोचता है कि mohun bagan टेबल टॉप करेगा, वो कोई गधा ही हो सकता है, क्योंकि mohun bagan का एम यहाँ पे बहुत सही है। Mohun Bagan wants to be in the top 4, Mohun Bagan top 4 achieve करना चाहता है and Mohun Bagan wants to give a solid performance in the Super Cup, क्योंकि एंटोनियो लोपेज हबास की टीम्स नॉकआउट्स में बहुत अच्छा फुटबॉल खेलती है। अदरवाइज मुंबई के अलावा किसी और टीम के अगेंस्ट वो ज्यादातर मैचेस हारे नहीं। So this is something that I think that Antonio Lopez Habas will love to do. उनके अंडर में टीम एक कोर फुटबॉल खेलेगी और मुझे लगता है कि they will do well in the knockouts as well. When will Boumous Cummings Sadiku going to sack? भाई बूमो कमिंग सादिकू नहीं, सादिकू तो जरूर रहने वाला है। He was a signing of Antonio Lopez Habas. So Cummings को क्या छोड़ेंगे, बहुत मुश्किल लगता है मुझे, क्योंकि Jason Cummings is a player who is bought with a huge amount of money, बहुत पैसों से खरीदा है। अगर उनको छोड़ना भी पड़ेगा बहुत पैसे देने पड़ेंगे। Maybe Hugo Boumous will be the one who will be getting the sack as of right now, या Brandon Hamill, any one of them. Is there any big coach available in the market from the high Euro League that can come to India right now? No, कोई नहीं। मिड सीजन में कोई नहीं आता। আমাকে মনে আছে ভাই তুমি ঠিকই বলেছিলে। वेदांश भाई मुझे याद है, एंड I said कि भाई juan ferrando sack होने वाला है, क्योंकि I was getting the feeling, क्योंकि आप अगर बर्थडे में अपने कोच को विश ना करो ना, it's look like JPB extends. Yes yes, वो शो भी रात में होगा, don't worry. Mohan बागाনের জন্য কে সেরা, কামিন্স নাকি রয়? भाई Roy did play for ATK Mohun Bagan, which was not Mohun Bagan, and as for Cummings, he is still proving himself, he is not up there, so कोई भी नहीं इनके अंदर, क्योंकि ATK Mohun Bagan was not Mohun Bagan. Bro आपको क्यों हबास अच्छा नहीं लगता, प्लीज खुलकर बताओ। भाई सच बात बोलूं तो हबास अच्छा नहीं लगता ऐसा है नहीं।
मुझे यही लगता है कि एंटोनियो लोपेस हबास को अगर आप ठीक ठाक से देख लो, Antonio Lopez Habas है defence first mentality coach, but अब राइट now उनसे अच्छा कोई ऑप्शन आपके पास है नहीं और वो इस टीम से अच्छा परफॉर्म करेंगे क्योंकि इस टीम का डिफेंस वीकनेस है और इस टीम में एंटोनियो लोपेस हबास अगर आते हैं, he will improve this defence better. Antonio Lopez अगर मुझे बोल दो कि नेक्स्ट सीजन के स्टार्ट में रहेंगे, मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड होऊंगा क्योंकि मुझे उनका प्लेइंग स्टाइल अच्छा नहीं लगता। But again the fact is mid season में मैं I am very happy that he is the Mohun Bagan coach, experience ISL winning coach, इससे अच्छा मार्केट में अवेलेबल नहीं था। You will have to back him right now. भाई Habas sack, Juan appointed, Juan sacked, Habas appointed, Spiderman meme, क्या ही बोले भाई। अब देखना पड़ेगा नेक्स्ट, अगर अब it will be funny if Mohun Bagan makes Juan Ferrando technical director, अब हबास सैक हो जाते हैं तो फेर्नांडो लौट आते हैं, लेकिन हबास के कोचिंग में बिल्डअप प्ले नहीं होगा जो देखने में अच्छा लगेगा। भाई फैक्ट है कि राइट now अगर आप एक्सपेक्ट करते हो कि सीजन के हाफ में आके एक नया कोच आके एक नया सिस्टम खिलाएगा, you are wrong. अगर आप यहाँ पे अगर आप पेप गार्डियोला के भी कोच बना दो, नेक्स्ट 6 महीने में कुछ नहीं बदलने वाला, क्योंकि एक टीम का टैक्टिक्स बनता है प्री सीजन में, प्री सीजन नहीं मिला कोच को। सो जो होने वाला है, हबास का फॉर्मूला, हबास के फॉर्मेशन, हबास का फुटबॉल थोड़ा ओल्ड स्कूल फुटबॉल है, उसको सीखने के लिए आपको टैक्टिकली जीनियस नहीं बनना पड़ता। It's very conventional, defence first, attack second, counter attacking mentality football, and you will see that happening at Mohun Bagan as well. So it's the truth, it's the truth. भाई bro, I heard that Carlos Martinez will be releasing, देखना पड़ेगा भाई। Genuinely wanted Juan to get sacked, but Habas is worse than Juan. क्या करे रचित भाई, mohun bagan है, बिक्री क्लब है ये, हबास के तारीख फर्नांडो के এনেছিল, কোচের কি দরকার, रेफरी খেলে দেবে। Abhijit da, I know you are getting angry, but क्या करे भाई। Kolkata derby will now be call a bus parking derby. इस मैच में अगर एक गोल भी हो जाता है, that's a miracle भाई। भाई लॉन्ग बॉल ভাই গেল, ফ্রাস্ট্রেশন আরো বাড়তে চলেছে। যারা অনেকদিন ধরে হাবাসের খেলা দেখে জানে তারা হাবাস কেন স্যাক হয়েছিল। ट्रू, हबास क्यों सैक हुआ था हम सबको पता है, बट ट्रू फैक्टर तो ये भी है कि भाई हबास देखो राइट now mohun bagan की टीम क्या पासिंग फुटबॉल खेल रही थी अंडर juan ferrando? सच सच बोलो भाई, सच बोलो, was Mohun Bagan playing an attractive football under Juan Ferrando? Answer is no. Mohun Bagan अभी भी स्लगिश स्लो पासिंग फुटबॉल खेल रही थी। juan ferrando का सिस्टम भी बोरिंग ही लग रहा था। वहां से अगर एंटोनियो लोपेस हबास आते हैं, वो एक counter attacking long ball direct football खेलेंगे, वो भी बोरिंग ही होगा, बट आपके डिफेंस 3 या 4 गोल मैच में नहीं खाएगी, आपकी टीम ज्यादातर मैचेस में जीतेगी, आपकी टीम नॉकआउट्स में जाने के बाद अच्छा परफॉर्म करेगी क्योंकि एंटोनियो लोपेस हबास की टीम परफॉर्म करती है अच्छा। एंड मोर देन एनीथिंग एक मेंटेलिटी होगा टीम के पास, जो मैं मिस कर रहा था कि 90 मिनट्स में गोल करना, जाके मैच के लास्ट मिनट तक फाइट करना, ड्रेसिंग रूम में का जो एटमोस्फियर है वहां पे क्विक एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन कोच होना जो ड्रेसिंग रूम को कंट्रोल करेगा। ये जो प्लेयर्स अपने ट्रिप्स में जा रहे हैं, प्लेयर्स घूमने जा रहे हैं, प्लेयर्स ट्रेनिंग में नहीं आ रहे, ये सब चीजें नहीं होगी। एंटोनियो लोपेज हबास की टीम फिट होती है, they are perfectly fit, fine. Bastab Roy का एक बहुत बड़ा रोल होगा। Clifford Miranda will stay there, but Bastab Roy will get the promotion, he will again come back, क्योंकि Bastab Roy and Antonio Lopez Habas formation has been, this combination has done a whole lot of good for the team as well. So वो भी होने वाला है इस टीम के साथ। भाई CFLA against से ना खेले पाली आবার ISL पालाবে। Oh, Abhijit is East Bengal fan. Yeah भाई, तो East Bengal also run away from a whole lot of matches भाई। अगर पेपर कटिंग मिले तो दोनों East Bengal and Mohun Bagan fans blaming each other is like comedy भाई, दोनों ही बुरे हो, कोई अच्छा नहीं है, both of you guys are bad. So एक दूसरे को ब्लेम करने के कोई मैटर नहीं होता। मैं खुद mohun bagan फैन हूं, मैं शेमलेसली बोल रहा हूं कि हमारी क्लब में भी ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जो बहुत बुरा है और आपके क्लब में भी बुरे हैं। कोई एक क्लब अच्छा है, एक क्लब बुरा नहीं है। ब्रिंग सुसाईराज बैक, भाई मैंने तो बोल दिया था कि I will again tell it, bring Soosairaj from OFC, Habas loves him. देखते हैं, maybe Soosairaj can make a comeback for this team. Soosairaj के लेनी रॉड्रिगेज भी आ सकते हैं। Lenny Rodrigues is a very important player in the Habas model as well. So बहुत कुछ होने वाला है, don't worry भाई। আমার মনে আছে ভাই, তুমি ঠিকই বলেছো, thank you the. Fraud हो गया, फ्रॉड गया, MBSG vamos Odisha, Vineet Odisha fan again. But जो भी लोग देख रहे हो भाई, वीडियो अभी भी चलेगा, don't worry, मैं और भी बातें बताऊंगा इस ट्रांसफर के बारे में। बट गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। अगर करंटली आप वीडियो देख रहे हो अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया, किस बात का वेट कर रहे हो, सब्सक्राइब कर लो भाई चैनल को। भाई एक न्यूज आया कि इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम में इंटरनेशनल स्टेडियम गवर्नमेंट करेगा। हाँ ये मैंने भी सुना है कि इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम में होगा, बट ये कितना सच है ये तो सिर्फ हिमंत बिश्व शर्मा को ही पता है, I don't know भाई। If Liston remove from Mohun Bagan he will return to his Goa under former coach Manolo. Goa में नहीं, मोस्ट प्रोबेबली ओडिशा जाएंगे। Odisha is very much interested भाई इन लिस्टन। আমাকে মনে আছে भाई, यस भाई याद है, याद है। ईस्ट बंगाल साइन 6 को स्पेनिश प्लेयर। एक रूमर मुझे पता चला सैंटी कैरोला, बट कितना सच है मुझे नहीं पता। Mohun Bagan आज doing shit man, Mumbai Odisha better, but good to see you guys got rid of the fraud. Vineet भाई सच बात तो यह है कि मिड सीजन में कोच सैक करने के बाद किसी भी टीम से आप बहुत कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। I am telling this 1000 times, my expectation is not to win the league. My expectation कि नेक्स्ट सीजन में जाते जाते आपके पास एक सेटल्ड कोर हो, आपके मेन प्लेयर्स फॉर्म में आ जाए, आप एक समझ लो कि यही मेरा कोर टीम है। जो नया कोच आए, अगर हबास कोच आए तो अलग बात है, अगर नया कोच आए उसके बाद एक सेटल्ड ट्रांसफॉर्म्ड यूनिट हो। This is the only thing I want from this season and a good performance in the Super Cup and a knockout finish, and even अगर ISL जीत सकते हैं, not the shield but ISL का trophy, then we should give it a try. मैंने देखा है Antonio Lopez Habas and Mohun Bagan always do this. When they hire a new coach, they do give some instant rewards. Shield नहीं जीतेंगे but maybe the ISL trophy. But bro, there are reports that Kerala trying to sign Uruguayan player. भाई वो 30% भाई, it's only a 30% probability. I think there will be some changes in the upcoming days in the attacking portion. Attack, कोई एक अटैकर निकल जाएगा mohun bagan के साइड से और एक सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर आने के चांसेस बहुत हाई है।
অনেক বড় বড় জগতে শোনা যাচ্ছে রবসন আর সাদিকু এক্সচেঞ্জ করবে, এটা কি ভালো কোনো ডিসিশন হবে? सादिकू मुझे नहीं लगता कोई चेंज होने वाला है। सादिकू उस टाइप के प्लेयर्स है जो बहुत अच्छा फुटबॉल खेलते हैं under Juan Ferrando. Now that both Mumbai and Mohun Bagan change coach missing, good chance for Goa and Kerala to win Shield, but I won't be surprised if Odisha wins it. मेरा पैसा पूरी तरह से गोवा के ऊपर है, Goa will win the Shield, but मुझे लगता है the closest contender will be Odisha. Odisha will be the second place team भाई। Could Juan go to another ISL clubs? क्यों नहीं? Why not? Why not? जो भी टीम इसके बाद अपने कोच को सैक करेगी, Juan Ferrando will be in their list. Anwar can do better with long ball game पे and he will do better. Sumit Rathi ने बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट किया था एंड यस, सुमित राठी के लिए बहुत अच्छा चीज है। सुमित राठी को अब टीम में एक इंपॉर्टेंट रोल मिलेगा क्योंकि Sumit Rathi is a very very good player who played under Antonio Lopez Habas. So Habas उनके साथ कुछ काम करने की जरूर कोशिश करेंगे। बाय बाय बुमो भाई, ये मुझे भी लगता है कि मुझे नहीं लगता कि बुमो रहने वाले हैं। It's very very less chances भाई। भाई रॉय कृष्णा विलियम्स के पास इंडिविजुअल विलियम्स है, उनके पास गति थी, लेकिन कामिन सादिकू के पास बिल्कुल भी स्पीड नहीं है भाई। juan ferrando का सिस्टम अलग था, अंटोनियो लोपेज हबास का सिस्टम अलग है। अंटोनियो लोपेज हबास गधे को घोड़ा बना सकते हैं, एक गधे को भी घोड़े का जो स्पीड है वो तो नहीं दे पाएंगे, बट एटलीस्ट वो उनसे अपना बेस्ट फुटबॉल निकालेंगे, एटलीस्ट फ्रॉम सादिकू। भाई सादिकू था ही, Mohun Bagan management didn't wanted to buy a third striker, इसको that was Antonio Lopez Habas signing. So मुझे नहीं लगता सादिकू कहीं जाने वाले हैं। As for Jason Cummings, he will have to work on his fitness, क्योंकि बार बार अगर आप अपने फिटनेस के ऊपर काम ना करो, it becomes a problem. As for Dimitri Petratos, he is literally the best player in the club, आप उनको तो नहीं छोड़ सकते। सो the only player जो जा सकते हैं that's Hugo Boumous भाई, एब्सोल्युटली हुगो बुमो। भाई पेटर केटरी कैसा कोच लगा आपको? It's too early भाई केतन भाई, it's too early to say anything. एक साइड में एनयूएफसी सुधर रहा है और एक साइड में mbsg ओल्ड एनयूएफसी बन रहा है। ओल्ड एनयूएफसी बनना बहुत गलत है भाई। This is such an overstatement. NUFC is a very good side, Mohun Bagan is a very good side, but old NUFC की तरह mohun bagan मैनेजमेंट ये कमी नहीं होने देगी। अगर प्रॉब्लम होता है they will buy new players. So that's the quick fire solution for Mohun Bagan. Johnny Kauko फिर भी there is chance Sohail Akhtar भाई जॉनी काउको लौट आएंगे, क्योंकि Johnny Kauko is a very favourite player of Antonio Lopez Habas और उनका अच्छा फुटबॉल भी उनके अंडर ही था। You think that MBSG and MCFC coach have left season, they will complete for the Shield? मुझे नहीं लगता they will complete for the Shield. Mumbai कर सकते बट mohun bagan नहीं। They will totally come from a different system to different. Mohun Bagan का सिस्टम चेंज होने वाला है, सो mohun bagan के लिए एक बहुत बहुत बड़ा चेंज है। अच्छा परफॉर्मेंस करंटली एक्सपेक्ट करना गलत ही होगा। If you didn't expect the star studded team to win a shield, then you are a fraud fan. Rachit भाई ये आपने बहुत गलत बोल दिया। सीजन के शुरू में मैं क्या बोल रहा था? If you are a subscriber for channel from the start of the season, Mohun Bagan were the favourites, but right now mid season में आके क्या mohun bagan फेवरेट्स है लीग शील्ड जीतने का? अगर मैं यहाँ पे आके बोल दूं कि हाँ भाई mohun bagan जीतेगी, मैं तो ये भी बोल सकता हूँ, मैं तो देखो भाई mohun bagan के पास जितनी ट्रॉफीज है ना, मैं बाकी सारे 11 क्लब्स को यहाँ पे ट्रोल कर सकता हूँ apart from East Bengal. East Bengal Mohun Bagan के पास जितने ट्रॉफीज है दोनों के पास, बाकी आईएसएल क्लब्स को 500 साल लगेंगे इक्वल होने में, 500, एक दो नहीं, 500 साल लगेंगे। mohun bagan ईस्ट बंगाल के पास मोर देन 300 ट्रॉफीज है, बाकी क्लब्स के लिए ड्रीम है वो। बट फैक्ट यही है कि मिड सीजन में आके जनवरी ट्रांसफर विंडो में आके Mohun Bagan are not the favourites, Mohun Bagan are not the favourites right now. FC Goa is the favourites, Orissa form में है, they are the favourites. Mumbai भी फेवरेट नहीं है। Mohun Bagan Mumbai both are out of the fight right now, क्योंकि नए कोच है, नया सिस्टम है, उनको टाइम लगेगा। बट अगर मैं बोलूं नहीं भाई mohun bagan अभी भी लीग शील्ड के लिए फेवरेट है, then I am not a fraud fan, then I am a realistic guy. क्योंकि नेक्स्ट सीजन जब स्टार्ट होगा मैं फिर से बोलूंगा Mohun Bagan is the favourite to win the shield, क्योंकि mohun bagan हर एक सीजन में लीग शील्ड की फेवरेट होते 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 ही जाएगी। यही सच है, यही सच है। Goenka will fund this team and this team will always be one of the favorites. But currently they are not. They are not, absolutely not. क्या भाई मैं फैन होकर क्या कुछ भी बोलूंगा? ऐसा नहीं होता। What about Goa transfer news भाई? अगर कुछ मिलता है I will absolutely tell भाई। Hari.com saying yellow stars Kerala, yes भाई हाँ ठीक, न्यू मैनेजर अडॉप्ट করলেই टाइम যাবে, बट न्यू सीजन हवास চলবে না। Yes, and I think it's a temporary solution. मुझे नहीं लगता कि mohun bagan हवास को पूरे सीजन में रखेगी, it's a temporary solution. अगर सच में इंटरनेशनल स्टेडियम में ट्रांसफॉर्म करेगा तो वर्ल्ड कप का मैच कंफर्म है, then North East should get World Cup matches, क्यों नहीं? দেখো দাদা জুয়ান ছেড়ে দিচ্ছেন, this make sense. যখন এদের সাতটা খেলোয়াড় নেই তোমার উপর অলরেডি চাপ, তুমি তো সরে যাবে, না হলে অলরেডি গো ব্যাক শুরু হয়ে যাবে। And the truth is Antonio Lopez Habas का जो सिस्टम है, mohun bagan अपने 7 प्लेयर्स को सुपर कप में मिस करेंगी। मैं ये समझ के चलता हूँ कि mohun bagan शायद एक नए फॉरेनर को ले आए और शायद एक या दो इंडियन प्लेयर्स को टीम में ले आए, maybe Sana Singh and maybe Xavier Gama type player. So you get 3 players back. So आपके टीम में you will play, अगर juan ferrando अपने, अगर अंटोनियो लोपेज हबास का 4-4-2 सिस्टम जो एटीके में खेलते थे, अगर वही फॉर्मेशन यहाँ पे खेलते हैं, पेत्रातोस और सादिकू दोनों स्टार्ट करने वाले हैं एज ए स्ट्राइकर। मिडफील्ड में आपको देखने वाले हैं 2 न्यू प्लेयर्स, एक जरूर एक सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर जो वो खरीदेंगे मार्केट में जाके वो होंगे, उनके साथ एक कोई यंग प्लेयर को ही आपको खिलाना पड़ेगा क्योंकि you don't have any other players as well. दो विंग्स में you will expect two very quick young players. देखो एक विंग में आप जरूर पकड़ के चलो कि एक विंग में आपको देखो डिफेंस पहले बोल दो, डिफेंस में हैमिल यूस्ते दोनों खेलेंगे, उनके साथ आप देखोगे maybe Sumit Rathi and Ashish Rai playing. Sumit Rathi को शायद लेफ्ट बैक खिला सकते हैं, I don't know, पर शुभाशीष बोस तो अब चले गए, so maybe Sumit Rathi and you will see Ashish Rai playing in the defence. Goal में आप देखोगे अर्श अनवर को। मिडफील्ड में 4-4-2 फॉर्मेशन में दो विंगर्स कौन होंगे इसके ऊपर बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि मनवीर लिस्टन दोनों नहीं है। So who will be that player, ये शायद हमें एंगसॉन को ट्राई करना पड़े या ताइजॉन को ट्राई करना पड़े, maybe this two guys will try to put up a fight in the midfield as well. उसके बाद सेंट्रल मिडफील्ड में mohun bagan के पास कमियां बहुत ज्यादा है, mohun bagan के पास प्लेसेस भराने बहुत ज्यादा है। सो वहां पे एक डिफेंसिव फॉर्मेशन में खेल के अगर mohun bagan अपने फॉरेनर्स के बलबूते पे सुपर कप परफॉर्म कर पाती है, that will only happen under Antonio Lopez Habas, जो एटीके के फर्स्ट सीजन में 7 या 8 मेन टीम प्लेयर इंजर्ड होने के बाद भी एटीके को फर्स्ट टाइटल दिया था। सो एक कोच जो डिफेंसिवली बहुत स्ट्रांग है, जो अंडरडॉग टीम के साथ बड़े टीम्स को हरा सकते हैं, is that type of a coach. And Mohun Bagan are going into this tournament as an underdog, इसमें कोई डाउट है नहीं।
बुमोस हमको दे दो। ट्रू तो यह है कि भाई बुमोस के लिए एफसी गोवा जाएगी भाई। I totally feel Boumous to FC Goa soon. Yes, Boumous to FC Goa can be very soon. But Mohun Bagan sold Lagba AFC Cup 2 खेलते पारबे भाई। एएफसी कप खेलने के लिए you will absolutely have to win the Super Cup and that looks tough by rumor of Dimi extension and Dimi will stay. He is literally the best player. Dimi जाने का कोई बात है ही नहीं। Do you think that Habas will go with his counter attacking style or will he follow up with Ferrando? बिल्कुल नहीं, juan ferrando को लाया गया है काउंटर अटैकिंग फुटबॉल खेलने के लिए। He will play a counter attacking defensive football. जो टीम लीक कर रही है गोल, उस लीक को रोकने के लिए उनको यहाँ पे बुलाया गया है। So he will absolutely do that job without a doubt. भाई नेशनल टीम को एशियन कप के ऊपर लाइव कर दो भाई, दो आपका विचार जानना है। I will do one live but as of now right now भाई थोड़ा थोड़ा दिन दे दो, there are whole lot of time और लाइव वीडियोस भी आएंगे, वॉच अलॉन्ग्स भी आएंगे, don't worry. भाई सोनी नॉडी की आज mohun bagan बिल्कुल ना, ऋतुपर्णा नहीं आ रहा, सोनी नॉडी আসছে না, the truth is वो আসছে না। I think Hyderabad में जुआन को जाने का चांस है, maybe Juan Ferrando, but I still don't think कि juan ferrando उस टाइप की टीम में जाना पसंद करेंगे। He will stay here for quite a long time. नए सीजन में किसी एक क्लब के वो कोच होंगे। सो भाई what do you think if Edu Garcia signs for Odisha then Goa should target in transfer market? अगर हुगो उमू छोड़ देते हैं mohun bagan, go for Hugo Boumous, maybe a good player for you guys. Subscribe भाई, सब्सक्राइब कर लो, बार बार बोलना मुझे अच्छा नहीं लगता। सो गाइस अगर आपको अच्छा लगता है प्लीज भाई ना, अगर हुगो बुमू रिलीज हो जाएगा तो बुमू गोवा की लिस्ट में सबसे आगे आ सकता है and I think they will and Mohun Bagan को गोवा अब साउंड आउट करेगी कि let us give him. भाई आपको क्या लगता है पार्थिव के ऊपर ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी डालना था इसलिए क्या उसको फॉर्म ड्रॉप हुआ है? आज रात का वीडियो जो होगा नॉर्थ ईस्ट के बारे में, वहां पे इसके बारे में बात करेंगे भाई। आज रात को नॉर्थ ईस्ट का वीडियो आने वाला है, we will talk about it there. Derby, I think East Bengal are the favorites. East Bengal have a whole lot of the senior players, Mohun Bagan don't. Bro, can sign Goa Romeo under Manolo and transform at his peak level? I don't think. GK niye bolo bhai, there will be no Vishal. Arsh Anwar is a good enough deputy. Guys, just give me a minute. Just give me a minute. Ek urgent call I let me take it. Sorry guys, chalo. I was actually doing it. So guys, <clears throat> चलो guys, what was I telling? भगवान का प्रार्थना हो रहा था, सो मैं करके आ गया।
जाके प्रणाम। सो यस गाइस, चलो guys, let's do it again. So भाई प्रबीर दास क्या mohun bagan में बैक कर सकता है? As of right now no, there is very very less chances of him doing that. Hello भाई, hello Jagdish, hello hello hello. But जो मैं बोल रहा था, सो और एक पार्ट में आते हैं कि juan ferrando sacking का और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वजह क्या था जिसके लिए juan ferrando sack हो गए। This is something that we also need to talk about, क्योंकि हम बार बार हवास के बारे में बात करें, what can happen. Juan Ferrando एक सक्सेसफुल कोच से कैसे सैक्ड कोच बन गए, इसका भी थोड़ा डिस्कशन तो बहुत जरूरी बनता है भाई इस टीम के लिए। So this is something that we will also discuss here as well. So the first thing that we will discuss is Juan Ferrando ने ट्रांसफर मार्केट में थोड़ा गैप अप किया। उन्होंने 2 या 3 ऐसे अच्छे प्लेयर्स थे उनको उन्होंने मार्केट में जाके खरीदा, बट उनसे अपना बेस्ट नहीं निकाल पाए। एक ही टीम में साहाल और अनिरुद्ध थापा दोनों को खरीदा, किसी को भी आप कांस्टेंट गेम टाइम देने की कोशिश कर रहे थे, बट आइदर सम मैचेस में साहाल को आप आउट ऑफ नेचुरल पोजीशन खिला रहे थे, सम मैचेस में अनिरुद्ध थापा को। अपने मार्केट में जाके बहुत प्लेयर्स खरीदे, बट प्रॉब्लम ये हो गया था किसी भी प्लेयर्स को आपने ठीक ठाक पोजीशन नहीं दे पाए, ठीक ठाक रोल्स नहीं दे पाए, and this was the problem that Mohun Bagan had. और एंटोनियो लोपेज हबास इसी जगह में एक्सेल करेंगे, क्योंकि एंटोनियो लोपेज हबास को अगर लगता है कि ये प्लेयर मेरे टीम में नहीं चलेगा, he will sell him. जितना भी बड़ा प्लेयर हो, Antonio Lopez Habas is a system coach. शायद ही वो शायद अनअट्रैक्टिव हो, शायद वो काउंटर अटैकिंग हो, शायद आपको अच्छा ना लगे, but the truth is Juan Ferrando और एंटोनियो लोपेज हबास का सबसे बड़ा डिफरेंस है, एंटोनियो लोपेज हबास का एक सेट टैक्टिक्स है, उनके प्लेयर्स के सेट रोल्स होते हैं। आप ये भी देख सकते हो जब सब प्लेयर्स लौट आएंगे कि Mohun Bagan can play with central defensive midfielder and Sahal Abdul Samad in the midfield, और विंग में लिस्टन और आप मनवीर को देख पाओगे, एंड अप फ्रंट में आप you will see someone like a Petratos and someone like a Sadiku playing together, and they will play. I think अगर अच्छा कोच डिसिप्लिन से आपको सिखा पाएगा, you can play a decent amount of football as well. So एक बहुत बड़ी जो चीज थी ferrando के सैक होने में, ferrando के टीम में किसी भी प्लेयर का कोई सेट रोल नहीं था, टीम के पास प्रॉपर बैकअप्स नहीं थे। अगर आप देखो mohun bagan के सात प्लेयर्स चले गए फर्स्ट टीम से, मैं मानता हूं। So where is the bench strength? क्यों मुझे बार बार ये रटना पड़ रहा है कि mohun bagan के बेंच के पास कोई प्लेयर नहीं है? अपार्ट फ्रॉम लालरिनलियाना हमते के अलावा who is your Indian midfielder here? You don't have any, you don't have any Indian midfielder. Deepak Tangri भी चले गए हैं। He was a player जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि बस शायद रह जाएगा टीम के साथ। Even he has gone. Who will you play in the midfield? Hugo Boumous is totally out of form. और juan ferrando के साथ उनका, juan ferrando हबास किसी के साथ भी उनका बना नहीं। वो गोवा और मुंबई वाला प्लेयर हमें कभी दिखा ही नहीं। So this is another big issue that we need to talk about. Team के पास कोई बेंच स्ट्रेंथ नहीं था। juan ferrando ने अपने फर्स्ट 11 को इतना ज्यादा स्पेंड कर दिया। आप गोवा के टीम को देख लो, they have a like for like substitutions, they have players like Devendra Mudgaonkar, Brison, Nemil. अगर आप नॉर्थ ईस्ट में भी चले जाओ, you will see players like Redeem Tlang on the bench, जो शायद अच्छे क्वालिटी के प्लेयर्स हो। They may not be of Liston Colaco level और may not be of Manvir level, but आपके पास डिसेंट बैकअप्स होने चाहिए। So who will be the backup? So one of the biggest reason is team के पास एक्स फैक्टर वाले प्लेयर्स बेंच से नहीं थे, सेट रोल्स नहीं था, and all of them has costed this team hard. सच बात तो यह है, it has costed the team hard.
आप आसाम का फुटबॉल के बारे में क्या सोचते हो? वन वीडियो प्लीज। जरूर बनाऊंगा, बहुत वीडियो बनाऊंगा। Now you will lose bus parking derby and give excuse that it's because of new coach. सच बात तो यह है कि जुआन मतलब Antonio Lopez Habas hasn't lost a derby. First of all मैं एटीके mohun bagan को mohun bagan नहीं मानता, बट चलो for a minute let's take ATK Mohun Bagan, consider it as Mohun Bagan. तो डर्बी मैच तो अभी तक juan ferrando के अंडर में हमने एक हारा था and under Antonio Lopez Habas हमने नहीं हारा। और सच बात तो यह है, अगर जनवरी का 19th के डर्बी मैच को हम हार जाते हैं, I will totally agree कि ठीक है भाई हमारे टीम के पास 7 प्लेयर्स नहीं था, I do agree. But अगर आईएसएल के डर्बी हार जाते हैं, I will blame, क्योंकि mohun bagan और ईस्ट बंगाल के जब सारे प्लेयर्स अवेलेबल होंगे, Mohun Bagan is simply the better team, you will have to win the derby. But सच बात तो यह है, for the 19th I don't think Mohun Bagan are the favourites, but as for the ISL derbies, मैं जितना भी बुरा सिचुएशन हो, I will still consider Mohun Bagan as favourites. अगर नहीं जीत पाते हैं, Antonio Lopez Habas will be blamed, Antonio Lopez Habas will be blamed. आप बाकी टीम्स के साथ रचित mohun bagan को रॉन्ग बोल रहे हो, you are confusing other teams. Mohun Bagan में आप असिस्टेंट हो, mohun bagan में इंटरिम हो, टीम बुरा खेलेगी तो गालियां पड़ेगी भाई, टीम बुरा खेलेगी तो गालियां पड़ेगी। We don't have keyboard warriors. हमारे फैंस कीबोर्ड वॉरियर्स नहीं है कि भाई लैपटॉप के पीछे से बैठ के या ट्विटर में बैठ के ज्ञान दे। हमारे अगर कुछ अच्छा नहीं खेलता, प्लेयर्स अच्छे नहीं खेलते, the consequences are on the road, consequences are there in the pitch. भाई mohun bagan ईस्ट बंगाल में खेलने के लिए mohun bagan ईस्ट बंगाल फैंस को जाना पड़ता है बाहर, they have to go out from the home. आप अगर आपकी टीम हारती है, आपके जो कॉलीग्स है आपको बोलते हैं कि भाई तेरी टीम हार गई, तेरी टीम 4 टके की नहीं है, ये सब सुनना पड़ता है। It's not like that कि एक ही सिटी में एक ही टीम है, मुंबई में सिर्फ मुंबई है, उड़ीसा में सिर्फ उड़ीसा है, हैदराबाद में सिर्फ हैदराबाद फुटबॉल खेल रही है। अगर हार गए तो भाई हार गए, क्या करे। ईस्ट बंगाल mohun bagan में मैच हारना is not acceptable. East Bengal के पास पैसे नहीं है, they are losing, but you haven't seen East Bengal as well, you haven't seen Mohun Bagan in their peak. You will see within 1 or 2 years. Coaches sack होते रहेंगे, कोई कोच सगा नहीं है। The only thing we Mohun Bagan and East Bengal fans love are trophies and wins. We don't care about anything. You are considering भाई एक्सक्यूजेस नहीं चलेगा। अगर 19th के डर्बी को हार जाते फिर भी गालियां मिलेगी। ferrando का अगर गलती, ferrando नहीं हबास की अगर गलती नहीं भी होगी फिर भी गालियां मिलेगी, गालियां ही मिलेगी। डर्बी आप नहीं हार सकते, you will have to win derbies. देंगे क्यों नहीं, we have fans भाई, we have fans unlike other teams. भाई Habas is the new head coach announced in the WhatsApp channel of ISL. Yes, Habas is the new coach, absolutely. Also change and he will change. Antonio Lopez Habas के सिस्टम में टीम बहुत अच्छा फुटबॉल खेलती है। अंटोनियो लोपेज हबास के सिस्टम में अट्रैक्टिव फुटबॉल ना हो बट फिजिकली फिट फुटबॉल होते हैं, प्लेयर्स फिजिकली फिट होते हैं, 90 मिनट तक दौड़ सकते हैं, they rarely get injured. अगर आप पिछले बार की टीम को याद करो जो एटीके mohun bagan थी, वहां पे इंजरीज रेयरली होते थे, फर्स्ट टीम के सारे ही प्लेयर्स फिट होते थे। But one player that Antonio Lopez Habas will be missed, that is Pritam Kotal. Pritam Kotal एक ऐसे प्लेयर थे जो एंटोनियो लोपेज हबास के सिस्टम में बहुत अच्छा चलते थे, but who will be the backup of that? देखो Anwar is a Asian class talent, world class नहीं, एशियन क्लास टैलेंट, वो एशिया के लीग्स में खेल सकते हैं। सो उनके साथ शायद he will feel comfortable with him. Long ball football खेलने के लिए Anwar is the best player, उसके पास बहुत अच्छे लॉन्ग बॉल्स है, उसके इस्तेमाल करने की mohun bagan कोशिश भी करेगी। शुभाशीष बोस को शायद आप कुछ मैचेस में as a converted centre back या as a defensive left back खेलते हुए देखोगे। आशीष राय से आप बेस्ट फुटबॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो। There are whole lot of things as well. I think there are whole lot of positives out there as well. भाई एएफसी चैलेंज लीग নিয়ে বলেন, इंडिया থেকে কোন क्लब चैंपियंस लीग খেলবে? The team which will become champion of which team? अगर जो आईएसएल के शील्ड चैंपियन होंगे वो जाके खेलेगी और जो सुपर कप के चैंपियंस होंगे वो खेलेंगे। That's the only two teams which will play in the AFC Champions League tier 2। AFC cup का नाम चेंज हो गया है बाय बेस। भाई Anwar Ali build from the back, Habas under successful হবে, হারাম বলও খেলতে পারবে। He can play haram ball, he is a very good long ball player. So yes, I don't think भाई अनवर अली किसी भी कोच के अंदर सक्सेसफुल होंगे। He is literally a top class talent. India ने ऐसे कम ही डिफेंडर्स प्रोड्यूस किए होंगे जिन क्वालिटी का वो है। So I absolutely believe it, he will be a successful coach under the team. Mohun Bagan की सेमीफाइनल क्वालिफाई करবে मुझे it's hard. East Bengal match decide करेगा क्योंकि हैदराबाद के मैच को मैं जीतने के एक्सपेक्टेशन रखता हूँ। अदरवाइज बाकी मैचेस को अगर आप देखो सुनील डेक्कन के अगेंस्ट आप अपने सेकंड टीम को लेके भी आपको जीतना चाहिए। The East Bengal Mohun Bagan match will be a knockout match, जो जीतेगा उसके लिए। सर क्या गोवा धीरज को छोड़ देगा? I don't think so, I don't think धीरज को नहीं। थंबनेल और टॉपिक चेंज कर, नॉर्थ ईस्ट वाला वीडियो लाइव होना था, रात को होगा ना भाई, किस दुनिया में हो, रात को ही होगा, आज रात को ही होगा जुआन पेद्रो बनाली वाला। मैंने उसको पोस्टपोन कर दिया, कैंसिल नहीं, जस्ट क्योंकि this is the breaking news भाई, I have to cover this one. Juan Pedro Benali का रात में आप कर सकते हो भाई। वर्स्ट डिसीजन ज्यादा नहीं है भाई, किसको कोच करे सोमदी भाई, understand the frustration, it's not like that कि मैं चाहता हूं कि हवास कोच बने, but the fact is mid season में कोई भी अच्छा कोच नहीं मिलेगा, so you will have to do with what you have in the hand, and Habas is more than good enough, he is a two time ISL winner. किसी अगर और बाकी क्लब्स को दे दो, they will actually be happy, apart from maybe like Mumbai और गोवा, बाकी सब teams happily they will take Mumbai, Goa और इसके अलावा हर एक team will happily take someone like a Antonio Lopez Habas as the head coach. So we are lucky that even when we are sacking a coach, we are getting a great coach like him. So yeah, Rachit saying, I know you are a very hard, but you live in present, you are nothing in front of Mumbai City FC. I do agree. I do agree. Rachit, there is nothing to deny here. Currently, अगर last 5 years का फुटबॉल देखें, Mumbai City FC is a bigger club than Mohun Bagan. Yes, absolutely. मुझे मानने में कोई गलती नहीं है। मैं ये भी मानता था कि बेंगलुरु एफसी भी mohun bagan से अच्छी थी। विद इन the 2014 2019 के पीरियड में Bengaluru were the best club. Mohun Bagan ने दो आई लीग जीते, but still Bengaluru was the best club and currently Mumbai City are the best club. इस साल मुंबई नहीं है best club, this season it's Goa who is the best club. भाई रियलिटी से मैं कभी नहीं मुकरता, मैं I am not deluded कि सेइंग भाई मेरी टीम अच्छी है। Yes, historically we are the most successful club in India. In some extent we are the Real Madrid of Indian football. But सच बात तो ये भी है कि currently we are not the best in Indian football. Mumbai are इस सीजन में, even not Mumbai, this Goa is the best season this year. Last 5 साल में Mumbai were the best team, उसके पहले 5 साल में Bengaluru were. There is no nothing to deny here, nothing. But the pressure at Mohun Bagan is different. Mumbai की फैन बेस ग्रो कर रही है, गोवा की फैन बेस ग्रो कर रही है। एक टाइम में डेम्पो चर्च की बहुत बड़ी फैन बेस हुआ करती थी, but as of right now Goa थोड़े टिकटिंग प्राइस का प्रॉब्लम है, but they are a building fan base. Mumbai build कर रही है, mohun bagan ईस्ट बंगाल 100 साल से बिल्ड हो चुका है। आज से 100 इयर्स बाद मुंबई के पास भी एक स्टेबल सॉलिड फैन बेस होगा। Your team will also win 50-60 trophies in Indian football. Mohun Bagan, East Bengal had 100 trophies. You guys will also have 70-80 trophies. क्या इसमें क्या गलत है? But the fact is, as of right now, Mohun Bagan में कोचिंग करना, you will have to be successful. It's taken for granted. You can't lose matches for Mohun Bagan भाई। I think Luna move to Mohun Bagan. No भाई, no, there is no chance. हाँ भाई, मैंने भी बोला था, पोस्टपोन नहीं बोला। यस भाई, we will do the show at night भाई। आई टू ताम দেওয়া উচিত ছিল ফার্নান্ডোকে। Yes, no, I don't think so. I don't think so. This sacking was imminent from a whole lot of long time. Habas returns, this is a good decision. Glorious days will come back. Glorious days आएगा नहीं, नहीं बोल पाऊंगा, but they will do it. Any update on new Orissa signing? As of right now, there is no signing about Orissa. I don't think so. But जो भी हो guys, भाई मैं तो थक गया हूँ। Until then it's goodbye from Armband. फिर भाई आज तो रात को आना ही है मुझे 10:45 को, 10:45 या 11 किसी एक टाइम में मैं जुआन पेद्रो बनाली का न्यूज लेके आऊंगा। बाकी जितने क्वेश्चन है आप लोग रोक लो, वहां पे जाके करना। I will again give you answers up there as well. But as of right now it's goodbye from Armband, tata. फिर मिलते हैं रात को with the Juan Pedro Benali news भाई, टाटा। और भाई सब्सक्राइब कर लो, इतना कुछ कर रहा हूँ, एक ही चीज तो एक्सपेक्टेशन रखता हूँ, सब्सक्रिप्शन। भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये मत करना कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।